सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा आठ की भूगोल की पाठ्य पुस्तक संसाधन एवं विकास। प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ छह, मानव संसाधन। पृष्ठ संख्या बासठ से पृष्ठ संख्या इकहत्तर तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ मानव संसाधन। पृष्ठ संख्या बासठ। लोग ही एक राष्ट्र के सबसे बड़े संसाधन होते हैं। प्रकृति की देन केवल उस समय महत्वपूर्ण होती है जब वह लोगों के लिए उपयोगी होती है। लोग अपनी आवश्यकताओं और योग्यताओं से उसे संसाधन में परिवर्तित कर देते हैं। इस प्रकार मानव संसाधन ही अंतिम संसाधन है। स्वस्थ, शिक्षित और अभिप्रेरित लोग अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप संसाधनों का विकास करते हैं। अन्य संसाधनों की भांति मानव संसाधन विश्व में समान रूप से वितरित नहीं है। अपने शैक्षिक स्तर, आयु और लिंग में वे एक दूसरे से भिन्न हैं। उनकी संख्या और लक्षण भी बदलते रहते हैं। क्या आप जानते हैं? भारत सरकार के अधीन एक मानव संसाधन मंत्रालय है। 1985 में इस मंत्रालय का निर्माण लोगों के कौशल को बढ़ाने के लिए किया गया था। इससे यह प्रदर्शित होता है कि लोग देश के लिए कितने महत्वपूर्ण संसाधन हैं। क्या आप जानते हैं, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना यानी कि पीकेवीवाई को 2015 में एक करोड़ भारतीय युवाओं को 2016 से 2020 तक प्रशिक्षित करने के उद्देश्य से शुरू किया गया था। इस योजना का उद्देश्य संभाव्य और मौजूदा रोजगार अर्जक को गुणवत्ता प्रशिक्षण प्रदान करके रोजगार योग्य कौशल की योग्यता को प्रोत्साहित करना है। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें शिक्षिका एवं बच्चे आपस में वार्तालाप कर रहे हैं। सबसे पहले एक बच्चा कहता है, मेरी कक्षा में तीस बच्चे हैं। एक बालिका कहती है, मेरे विद्यालय में 500 बच्चे हैं। एक और बालक कहता है, मेरे गांव में हजार लोग हैं। इसके बाद शिक्षिका पूछती है, आपके विचार से विश्व में कितने लोग हैं? इसी चित्र में आगे एक बालक जवाब देता है, विश्व में लगभग 6.6 अरब लोग हैं।
इस पर शिक्षिका पूछती है, एक अरब में कितने शून्य होते हैं? इस संख्या को आप कैसे लिखेंगे? पृष्ठ संख्या तिरसठ। जनसंख्या का वितरण। भूपृष्ठ पर जिस प्रकार लोग फैले हैं, उसे जनसंख्या वितरण का प्रतिरूप कहते हैं। विश्व की जनसंख्या का 90 प्रतिशत से अधिक भाग भूपृष्ठ के लगभग 30 प्रतिशत भाग पर निवास करता है। विश्व में जनसंख्या का वितरण अत्यंत असमान है। कुछ क्षेत्र बहुत घने बसे हैं और कुछ विरल बसे क्षेत्र हैं। दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया, यूरोप और उत्तर पूर्वी उत्तर अमेरिका घने बसे क्षेत्र हैं। उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों, उष्णकटिबंधीय मरुस्थलों, उच्च पर्वतों और विषुवत वनों के क्षेत्रों में बहुत कम लोग रहते हैं। विषुवत वृत्त के दक्षिण की अपेक्षा विषुवत वृत्त के उत्तर में बहुत अधिक लोग रहते हैं। विश्व की कुल जनसंख्या के लगभग तीन चौथाई लोग दो महाद्वीपों, एशिया और अफ्रीका में रहते हैं। विश्व के 60 प्रतिशत लोग केवल 10 देशों में रहते हैं। इन सभी देशों में 10 करोड़ से अधिक लोग रहते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 6.1 दिया गया है, जिसमें महाद्वीपों के अनुसार विश्व की जनसंख्या को प्रतीकात्मक रूप से दर्शाया गया है। इस चित्र के माध्यम से समझाया गया है कि विश्व में प्रत्येक सौ लोगों में कितने एशियाई मूल के हैं, कितने यूरोपियन मूल के, कितने अफ्रीकन मूल के, कितने मध्य व दक्षिण अमेरिका में रहने वाले, कितने उत्तर अमेरिका में रहने वाले और कितने ओशेनिया का प्रतिनिधित्व करने वाले लोग हैं। क्रियाकलाप। चित्र 6.1 का अध्ययन कीजिए और खोजिए। विश्व की कुल जनसंख्या में से किस महाद्वीप में आगे दिए गए बिंदुओं के अनुसार जनसंख्या है? क, केवल पाँच प्रतिशत, ख, केवल तेरह प्रतिशत, ग, केवल एक प्रतिशत, घ, केवल बारह प्रतिशत। इसी पृष्ठ पर चित्र छह दशमलव दो दिया गया है, जिसमें विश्व की सबसे घनी आबादी वाले सर्वोच्च दस देश दिखाए गए हैं। चित्र में आप देख सकते हैं कि सबसे घनी आबादी वाला देश चीन है। तत्पश्चात दूसरे नंबर पर भारत, इसके पश्चात यूएसए, फिर इंडोनेशिया, फिर ब्राजील, फिर पाकिस्तान, फिर बांग्लादेश, फिर नाइजीरिया, फिर रूस और फिर जापान आते हैं। इसी चित्र के नीचे लिखा गया है कि विश्व के रूपरेखा मानचित्र पर इन देशों को चिन्हित करें। पृष्ठ संख्या चौसठ।
जनसंख्या का घनत्व। पृथ्वी पृष्ठ के एक इकाई क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या का घनत्व कहते हैं। सामान्य रूप से यह प्रति वर्ग किलोमीटर में व्यक्त किया जाता है। संपूर्ण विश्व का औसत जनसंख्या घनत्व इक्यावन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व दक्षिण मध्य एशिया में है। इसके पश्चात क्रमशः पूर्वी एशिया एवं दक्षिण पूर्वी एशिया में है। क्या आप जानते हैं, भारत की जनसंख्या का औसत घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक बालक और बालिका आपस में कुछ बातें कर रहे हैं। बालक कह रहा है, जब कक्षा में पूरे तीस विद्यार्थी उपस्थित होते हैं, तब हमारी कक्षा बहुत भरी हुई दिखती है, लेकिन जब यही विद्यार्थी स्कूल की सभा में बैठते हैं, तब यह कक्ष खुला और खाली दिखाई पड़ता है। क्यों? बालिका उत्तर दे रही है, क्योंकि सभा भवन का आकार या क्षेत्र कक्षा से बड़ा होता है। लेकिन जब स्कूल के सभी विद्यार्थी सभा भवन में आ जाते हैं, तब सभा भवन भी भरा हुआ दिखने लगता है। जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, भौगोलिक कारक, स्थलाकृति। लोग सदैव पर्वतों और पठारों की तुलना में मैदानी भागों में ही रहना पसंद करते हैं, क्योंकि ये क्षेत्र खेती, विनिर्माण और सेवा क्रियाओं के लिए उपयुक्त होते हैं। गंगा के मैदान विश्व के सबसे अधिक घने बसे क्षेत्र हैं, जबकि एंडीज, आल्प्स और हिमालय जैसे पर्वत विरल बसे हुए हैं। क्रियाकलाप। चित्र 6.2 को देखें एवं पता लगाएँ कि इनमें से कितने देश एशिया में हैं। संसार के मानचित्र पर उन्हें विभिन्न रंगों से चिन्हित करें। Jalvaayu. लोग सामान्य रूप से चरम Jalvaayu जो अत्यधिक गर्म अथवा अत्यधिक ठंडी, जैसे सहारा मरुस्थल, रूस के ध्रुवीय प्रदेश, कनाडा और अंटार्कटिक में रहने से बचते हैं। Mrida. उपजाऊ मृदाएँ कृषि के लिए उपयुक्त भूमि प्रदान करती हैं। भारत में गंगा और ब्रह्मपुत्र, चीन में ह्वांग ही चांगजियांग तथा मिस्र में नील नदी के उपजाऊ मैदान घने बसे हुए क्षेत्र हैं। जल। लोग उन क्षेत्रों में रहने को प्राथमिकता देते हैं जहाँ अलवणीय जल आसानी से उपलब्ध होता है।
विश्व की नदी घाटियाँ घने बसे क्षेत्र हैं, जबकि मरुस्थल विरल जनसंख्या वाले हैं। खनिज। खनिज निक्षेपों वाले क्षेत्र अधिक बसे हुए हैं। दक्षिणी अफ्रीका की हीरे की खानें और मध्य पूर्व में तेल की खोज ने इन क्षेत्रों में लोगों को रहने के लिए प्रेरित किया है। पृष्ठ संख्या पैंसठ। सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक कारक। आर्थिक कारक। औद्योगिक क्षेत्र रोज़गार के अवसर प्रदान करते हैं। लोग बड़ी संख्या में इन क्षेत्रों की ओर आकर्षित होते हैं। जापान में ओसाका और भारत में मुंबई दो घने बसे क्षेत्र हैं। सांस्कृतिक कारक। धर्म और सांस्कृतिक महत्ता वाले स्थान लोगों को आकर्षित करते हैं। वाराणसी, यरूशलेम और वेटिकन सिटी इसके कुछ उदाहरण हैं। सामाजिक कारक। अच्छे आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाओं के क्षेत्र अत्यधिक घने बसे हैं। उदाहरण के लिए पुणे। शब्दावली। जीवन प्रत्याशा। यह उन वर्षों की संख्या है जिसमें औसत व्यक्ति के जीवित रहने की आशा की जा सकती है। जनसंख्या परिवर्तन। जनसंख्या परिवर्तन से तात्पर्य एक निश्चित अवधि के दौरान लोगों की संख्या में परिवर्तन से है। विश्व की जनसंख्या स्थिर नहीं रही है। यह कई गुना बढ़ गई है, जैसा चित्र 6.3 में दिखाया गया है। क्यों? ऐसा वास्तव में जन्म और मृत्यु की संख्या में परिवर्तन के कारण हुआ है। मानव इतिहास की लंबी अवधि में सन 1800 तक विश्व की जनसंख्या धीरे धीरे बढ़ी है। बड़ी संख्या में बच्चे जन्म लेते थे, लेकिन शीघ्र ही उनकी मृत्यु भी हो जाती थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि वहाँ उचित स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं थीं। सभी लोगों के लिए पर्याप्त भोजन उपलब्ध नहीं था। किसान सभी लोगों की भोजन की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पर्याप्त उत्पादन करने में सक्षम नहीं थे। इसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या में वृद्धि बहुत कम थी। सन 1804 में विश्व की जनसंख्या एक अरब हो गई थी। 150 वर्षों बाद उन्नीस सौ उनसठ में विश्व की जनसंख्या तीन अरब पहुँच गई। इसे प्रायः जनसंख्या विस्फोट कहते हैं। 1999 में 30 वर्ष की अवधि से कम में जनसंख्या दुगनी 6 अरब हो गई।
इस वृद्धि का मुख्य कारण खाद्य आपूर्ति एवं औषधियों के कारण मृत्यु दर कम होना है, जबकि जन्म दर अभी भी बहुत अधिक रही। जन्मों को साधारणतः जन्म दर में आंका जाता है। जन्म दर अर्थात प्रति हज़ार व्यक्तियों पर जीवित जन्मों की संख्या में मापा जाता है। मृत्यु दर को प्रति हज़ार व्यक्तियों पर मृतकों की संख्या में मापा जाता है। किसी क्षेत्र विशेष में लोगों के आने जाने को प्रवास कहते हैं। जन्म और मृत्यु जनसंख्या परिवर्तन के प्राकृतिक कारण हैं। एक देश की जन्म दर और मृत्यु दर के बीच के अंतर को प्राकृतिक वृद्धि दर कहते हैं। पृष्ठ संख्या छियासठ। विश्व में जनसंख्या के बढ़ने का मुख्य कारण प्राकृतिक वृद्धि दर का तीव्रता से बढ़ना है। प्रवास एक अन्य कारण है जिससे जनसंख्या के आकार में परिवर्तन होता है। लोग एक देश में अथवा देशों के बीच एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं। उत्प्रवासी वे लोग होते हैं जो देश को छोड़ते हैं। अप्रवासी वो लोग होते हैं जो देश में आते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में भीतरी प्रवास अथवा Aparavaas द्वारा संख्या बढ़ी है। सूडान देश एक ऐसा उदाहरण है जिसमें लोगों के बाहर चले जाने अथवा Utpravas के कारण जनसंख्या में कमी का अनुभव किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास की सामान्य प्रवृत्ति यह है कि लोग अच्छे आर्थिक अवसरों की खोज में कम विकसित राष्ट्रों से अधिक विकसित राष्ट्रों में चले जाते हैं। देशों के अंदर बड़ी संख्या में लोग रोज़गार, शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाओं की खोज में ग्रामीण क्षेत्रों से नगरीय क्षेत्रों की ओर चले जाते हैं। शब्दावली, Aparavaas, जब व्यक्ति नए देश में जाता है। Utpravas, जब व्यक्ति एक देश को छोड़ता है। इस पृष्ठ पर चित्र 6.4 दिया गया है, जिसमें चित्रों के माध्यम से जनसंख्या का संतुलन बताया गया है। पहले चित्र में दिखाया गया है कि मृत्यु दर से जन्म दर का अधिक होना, अर्थात जनसंख्या वृद्धि। दूसरे चित्र में दिखाया गया है जन्म दर और मृत्यु दर का समान होना, अर्थात जनसंख्या एक जैसी रहती है। तीसरे चित्र में दिखाया गया है जन्म दर से मृत्यु दर का अधिक होना, अर्थात जनसंख्या कम होना।
जनसंख्या परिवर्तन के प्रतिरूप। जनसंख्या वृद्धि की दर विश्व में अलग अलग है। जैसा कि अगले पृष्ठ पर चित्र 6.5 में दिखाया गया है, जहाँ पर विश्व मानचित्र में जनसंख्या वृद्धि की अलग अलग दरों को अलग अलग रंग से चिन्हित किया गया है। जैसे कि अति उच्च, यानी कि तीन प्रतिशत या उससे अधिक की प्राकृतिक वृद्धि की वार्षिक दर को नीले रंग से दर्शाया गया है। उच्च प्राकृतिक वृद्धि की वार्षिक दर अर्थात दो से दो दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि दर को गुलाबी रंग से दर्शाया गया है। आदर्श प्राकृतिक वृद्धि की वार्षिक दर अर्थात एक से एक दशमलव नौ प्रतिशत की दर को हल्के नीले रंग से दर्शाया गया है। निम्न प्राकृतिक वृद्धि की वार्षिक दर अर्थात शून्य दशमलव नौ प्रतिशत या उससे कम को हल्के पीले रंग से दर्शाया गया है तथा शून्य या ह्रास को सफ़ेद रंग से दर्शाया गया है। यद्यपि विश्व की कुल जनसंख्या तीव्रता से बढ़ रही है, तथापि सभी देशों में यह वृद्धि अनुभव नहीं की जा रही है। कुछ देशों में, जैसे केन्या में, जनसंख्या वृद्धि दर ऊँची है। उन देशों में जन्म दर और मृत्यु दर दोनों ही उच्च हैं। हाल ही में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के साथ मृत्यु दर कम हो गई है, परंतु जन्म दर अभी भी अधिक है, जिससे वृद्धि दर बढ़ रही है। अन्य देशों में, जैसे यूनाइटेड किंगडम में, निम्न जन्म दर और मृत्यु दर के कारण जनसंख्या वृद्धि की दर मंद है। पृष्ठ संख्या सड़सठ। जनसंख्या संघटन। किसी देश की जनसंख्या कितनी भी अधिक हो, उसका उस देश के आर्थिक विकास के स्तर से कुछ अंतर नहीं पड़ता। उदाहरण के लिए, बांग्लादेश और जापान अति घने बसे देश हैं, लेकिन जापान बांग्लादेश से आर्थिक रूप से अधिक विकसित देश है। एक Sansadhan के रूप में लोगों की भूमिका को समझने के लिए हमें उनके गुणों के बारे में जानने की आवश्यकता होती है। लोग अपनी आयु, लिंग, Saaksharta स्तर, स्वास्थ्य दशाओं, व्यवसाय और आय के स्तर पर एक दूसरे से भिन्न होते हैं। लोगों की इन विशेषताओं के बारे में जानना आवश्यक है। जनसंख्या संघटन जनसंख्या की संरचना को दर्शाता है। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें समाज में मौजूद अलग-अलग तरह के लोगों का समाज को दिया गया योगदान दिखाया गया है। जैसे चित्र में एक बूढ़ी महिला को दिखाया गया है, जो कह रही है, मैं अपने पोते पोतियों को कहानी सुनाती हूँ।
वहीं एक इंजीनियर को दिखाया गया है जो कह रहा है, मैं सेतु बनाता हूँ। वहीं एक गायक को दिखाया गया है जो कह रहा है, मैं विवाह समारोह में गाता हूँ। वहीं एक गृहिणी को दिखाया गया है जो कह रही है, मैं घर की देखभाल करती हूँ। वहीं एक वैज्ञानिक को दिखाया गया है जो कह रही है, मैं कैंसर उपचार की औषधियों के लिए शोध कर रही हूँ। अंत में एक किसान को दिखाया गया है जो कह रहा है, मैं किसान हूँ। इस चित्र के नीचे लिखा है, सोचें, प्रत्येक व्यक्ति समाज के लिए एक संभाव्य Sansadhan है। Manav Sansadhan के रूप में आपका योगदान क्या होगा? पृष्ठ संख्या अड़सठ। जनसंख्या संघटन हमारी यह जानने में सहायता करता है कि कितने पुरुष हैं और कितनी स्त्रियाँ हैं, वे किस आयु वर्ग के हैं, कितने शिक्षित हैं और वे किस प्रकार के व्यवसाय में लगे हैं, उनकी आय का क्या स्तर है और स्वास्थ्य दशाएँ कैसी हैं। एक देश के जनसंख्या संघटन का अध्ययन करने की एक रुचिकर विधि जनसंख्या पिरामिड है, जिसे आयु लिंग पिरामिड भी कहते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 6.6 दिया गया है, जिसमें एक जनसंख्या पिरामिड दिखाया गया है। एक जनसंख्या पिरामिड दर्शाता है कुल जनसंख्या विभिन्न आयु वर्गों में विभाजित है। उदाहरणार्थ पाँच से नौ वर्ष, दस से चौदह वर्ष। कुल जनसंख्या का प्रतिशत इन वर्गों में से प्रत्येक वर्ग में पुरुष और स्त्रियाँ उपविभाजित हैं। जनसंख्या पिरामिड का आकार उस विशिष्ट देश में रहने वाले लोगों की कहानी बताता है। बच्चों की संख्या अर्थात पंद्रह वर्ष से नीचे निचले भाग में दिखाई गई है और यह जन्म के स्तर को दर्शाती है। इसी पृष्ठ पर एक बालक और बालिका आपस में संवाद कर रहे हैं। सबसे पहले बालक कहता है, ये त्रिभुजाकार प्रतीत होने वाला आरेख क्या है? बालिका कहती है, यह जनसंख्या पिरामिड है। बालक पूछता है, वह क्या है? बालिका कहती है, ये एक देश में पुरुष और स्त्रियों की वर्तमान जनसंख्या को उनके आयु वर्ग में दर्शाया करते हैं। इसके बाद बालक पूछता है, क्या मैं डिटेक्टिव बन सकता हूँ और एक देश की जनसंख्या का पता लगा सकता हूँ? बालिका कहती है, अवश्य, हम तीन देशों का अध्ययन करते हैं। पृष्ठ संख्या उनहत्तर। ऊपर का आकार वृद्ध लोगों अर्थात पैंसठ वर्ष से अधिक की संख्या दर्शाता है और मृतकों की संख्या को दर्शाता है। जनसंख्या पिरामिड एक देश में आश्रित लोगों की संख्या भी बताता है।
युवा आश्रित लोग, अर्थात पंद्रह वर्ष से कम आयु के, और वृद्ध आश्रित लोग, अर्थात पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के, आश्रित आयु जनसंख्या के अंतर्गत आते हैं। कार्यरत आयु वर्ग, अर्थात पंद्रह से पैंसठ वर्ष के लोगों को आर्थिक रूप से सक्रिय वर्ग में रखा गया है। एक देश का जनसंख्या पिरामिड, जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों ही ऊँचे हैं, आधार पर चौड़ा है और ऊपर तीव्रता से संकरा हो जाता है। ऐसा इसलिए है कि बहुत से बच्चे जन्म लेते हैं, लेकिन उनमें से अधिकतर की मृत्यु शैशव काल में ही हो जाती है और कुछ ही बड़े हो पाते हैं। इसलिए वहाँ वृद्ध लोग बहुत कम हैं। इस स्थिति को केन्या के पिरामिड द्वारा दर्शाया गया है, जैसा कि आप इस पृष्ठ पर मौजूद चित्र 6.7 में देख सकते हैं। जिन देशों में मृत्यु दर विशेष रूप से बहुत छोटे बच्चों में कम हो रही है, युवा आयु वर्ग का पिरामिड चौड़ा है, क्योंकि शिशु प्रौढ़ावस्था तक जीवित रहते हैं। यह भारत के पिरामिड में दृष्टिगोचर होता है, जैसा कि इस पृष्ठ पर मौजूद चित्र 6.8 में दिखाया गया है। इस प्रकार की जनसंख्या में युवा सापेक्षतः अधिक हैं। इसका अर्थ मज़बूत और वर्धमान बढ़ती हुई श्रम शक्ति है। कम जन्म दर वाले जापान जैसे देशों में आधार पर पिरामिड सकरा है, जैसा कि इस पृष्ठ पर मौजूद चित्र 6.9 में दर्शाया गया है। घटी मृत्यु दर के कारण अधिक लोग वृद्ध आयु दर तक पहुँच जाते हैं। कुशल, उत्साही, आशावादी और सकारात्मक दृष्टि जैसे युवाजन किसी राष्ट्र के भविष्य होते हैं। हम भारतवासी भाग्यशाली हैं कि हमारे पास ऐसा Sansadhan है। उन्हें योग्य एवं उत्पादक बनाने के लिए, कुशल बनाने और अवसर प्रदान करने के लिए अवश्य ही शिक्षित किया जाना चाहिए। पृष्ठ संख्या सत्तर। अभ्यास। प्रश्न एक। आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला, लोगों को एक Sansadhan क्यों समझा जाता है? दूसरा, विश्व में जनसंख्या के असमान वितरण के क्या कारण हैं? तीसरा, विश्व की जनसंख्या अत्यंत तीव्रता से बढ़ रही है, क्यों? चौथा, जनसंख्या परिवर्तन को प्रभावित करने वाले किन्हीं दो कारकों की भूमिका का वर्णन कीजिए। पांचवा, जनसंख्या संघटन से क्या तात्पर्य है? छठा, जनसंख्या पिरामिड क्या है? ये किसी देश की जनसंख्या को समझने में किस प्रकार मदद करते हैं? प्रश्न दो, सही को चिन्हित कीजिए। पहला, जनसंख्या वितरण शब्द से क्या तात्पर्य है? क, किसी विशिष्ट क्षेत्र में समय के साथ जनसंख्या में किस प्रकार परिवर्तन होता है? ख, किसी विशिष्ट क्षेत्र में जन्म लेने वाले लोगों की संख्या के संदर्भ में मृत्यु प्राप्त करने वाले लोगों की संख्या। ग, किसी दिए हुए क्षेत्र में लोग किस रूप में वितरित हैं? दूसरा, वे तीन मुख्य कारक कौन से हैं जिनसे जनसंख्या में परिवर्तन होता है? क, जन्म, मृत्यु और विवाह। ख, जन्म, मृत्यु और प्रवास। ग, जन्म, मृत्यु और जीवन प्रत्याशा। तीसरा 1999 में विश्व की जनसंख्या हो गई क, एक अरब, ख, तीन अरब, ग, छह अरब। चौथा, जनसंख्या पिरामिड क्या है? क, जनसंख्या का आयु लिंग संघटन का आलेखीय निरूपण। ख, जब किसी क्षेत्र का जनघनत्व इतना बढ़ जाता है कि लोग ऊँची इमारतों में रहते हैं। ग, बड़े नगरीय क्षेत्रों में जनसंख्या वितरण का प्रतिरूप। पृष्ठ संख्या इकहत्तर। प्रश्न तीन। आगे दिए गए शब्दों का उपयोग करके वाक्य को पूरा कीजिए। विरल, अनुकूल, परती, कृत्रिम, उर्वर, प्राकृतिक, चरम, घना। जब लोग किसी क्षेत्र की ओर आकर्षित होते हैं, तब यह रिक्त स्थान बसा हुआ बन जाता है। इसे प्रभावित करने वाले कारकों के अंतर्गत रिक्त स्थान Jalvaayu, रिक्त स्थान संसाधनों की आपूर्ति और रिक्त स्थान ज़मीन आते हैं। चौथा, क्रियाकलाप। जिस समाज में पंद्रह वर्ष से कम आयु के बहुत से लोग हैं और पंद्रह वर्ष से कम आयु के बहुत कम लोग हैं, उस समाज की विशेषताओं का वर्णन करो। संकेत, विद्यालय की आवश्यकता, पेंशन स्कीम, शिक्षक, खिलौने, पहिएदार कुर्सी, श्रम आपूर्ति, अस्पताल। अधिक जानकारी के लिए इंटरनेट पर कुछ महत्वपूर्ण स्रोत। www.ndmindia.nic.in www.environmentdefense.org www.freephoto.com www.worldgame.org forward slash worldmeters www.cseindia.org www.mnes.nic.in www.undp.org forward slash pop in इसी के साथ छह पाठों की इस पुस्तक का छठा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग अमित कुमार, निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.